जय हिंद साथियों, welcome to crazy GkTrick। मैं हूं raja gupta और मैं आपको आज Weekly Current Affairs पढ़ाने वाला हूं। Weekly Current Affairs यहां पर हम कवर करेंगे 16 से लेकर 22 January 2023 के। दोस्तों ये जो क्लास है पूरी तरीके से बाइलिंगुअल क्लास है, हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में आपको क्लास मिलेगी। यहां से 50 प्रश्नों को हम यहां पर कवर करेंगे। हमारे Weekly Current Affairs का दो टारगेट है, दो ऑब्जेक्टिव है। सबसे पहला कि आपका टेस्ट लेना, दूसरा आपका रिवीजन कराना। जो भी आपने पढ़ा है पूरे हफ्ते तो आपका टेस्ट होगा। 50 प्रश्न बुलेट की तरह आएंगे, 20 से 25 मिनट में मैं इसे खत्म करूंगा, तो बहुत ध्यान से सुनना। हर संडे हम Weekly Current Affairs देखते हैं, यहां से 100% प्रश्न आने वाला है। दोस्तों संघर्ष जो है, स्ट्रगल जो है, आपकी क्षमता को बढ़ाता है, आपकी कैपेबिलिटी, आपकी कैपेसिटी को बढ़ाता है, आपको सफलता के करीब लेके जाता है। बिल्कुल दोस्तों, मेहनत करने से कभी मत घबराओ। सफलता अगर आपको पाना है तो आपको उतना ही पे करना होगा, और पे किसमें करना है? आपको मेहनत करके पे करना है, और फिर रिटर्न में आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। यकीन मानिए दोस्तों, मैं भी यहीं खड़ा हूं, आप भी पढ़ रहे हैं, मेरे साथ जुड़े हुए हैं, बस मेहनत करने पे विश्वास करो। पहला प्रश्न आइए देखते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा, मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब हाल ही में किसने जीता है? दोस्तों आपको कॉपी पेन लेकर के बैठना है और 50 में कितने नंबर आए आप मुझे लास्ट में बताना, ठीक है। तो मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीता है आर बोनी गैब्रियल ने। ये आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये है आर बोनी गैब्रियल। दोस्तों सेवेंटी फर्स्ट मिस यूनिवर्स का खिताब इन्होंने जीत लिया है। दोस्तों भारत के हरनाज संधू ने इन्हें ताज पहनाया है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि 12 दिसंबर 2021 को मिस यूनिवर्स का खिताब भारत की ओर से हरनाज संधू ने जीता था। भारत ने 3 बार मिस यूनिवर्स का खिताब जीता है। सबसे पहले सुष्मिता सेन ने जीता है 1994 में, लारा दत्ता ने 2000 में और 2021 में हरनाज संधू ने इस अवार्ड को, इस मिस यूनिवर्स के खिताब को अपने नाम किया है। हाल ही में अंधता नियंत्रण नीति लागू करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो अंधता नीति नियंत्रण को लागू करने वाला सबसे पहला राज्य बना है राजस्थान। दोस्तों राजस्थान के चीफ मिनिस्टर हैं अशोक गहलोत। इन्होंने हाल ही में इसकी घोषणा की है। इसका उद्देश्य है जो दृष्टिबाधित पीड़ित लोग हैं उनके जीवन में रोशनी लाने के लिए यह नीति लागू की गई है।
हाल ही में वरुण नौसेना अभ्यास जो कि भारत और किस देश के बीच में हाल ही में शुरू हुआ है? तो वरुण नौसेना अभ्यास याद रखिएगा भारत और फ्रांस के बीच में हाल ही में शुरू हुआ है। आप मेरे साथ कमेंट बॉक्स पर भी आंसर देते चलिए और आप अपनी कॉपी पे आंसर लिखते चलिए। दोस्तों भारत और फ्रांस के बीच में वरुण, डेजर्ट नाइट, गरुड़ और शक्ति ये भी अभ्यास होते हैं। ये आप देख पा रहे हैं, ये वरुण नौसेना अभ्यास है। ट्वेंटी फर्स्ट एडिशन हुआ है। कहां पर हुआ है? पश्चिमी समुद्री तट पे हाल ही में इसका आयोजन हुआ है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने किसे वैश्विक आतंकवादी घोषित किया है? तो हाल ही में अब्दुल रहमान मक्की को वैश्विक आतंकवादी घोषित किया है। ये अब्दुल रहमान मक्की है जो कि हाफिज सईद का बहनोई है। छब्बीस ग्यारह का जो हमला हुआ था उसमें मास्टरमाइंड हाफिज सईद था और ऐसा बोला जाता है कि ये भी मास्टरमाइंड जो है मक्की भी इसमें शामिल था। Global power fire power index में भारत की रैंक क्या है? हाल ही में ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स जारी की गई जिसमें भारत की जो मिलिट्री पावर है, भारत को इसमें चौथा स्थान मिला है। मोस्ट पावरफुल मिलिट्री में भारत को चौथा स्थान मिला है। सवाल उठता है कि सबसे पावरफुल मिलिट्री किस देश की है? तो आप याद रखिएगा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका पहले नंबर पर है, रशिया दूसरे नंबर पे, चाइना तीसरे नंबर पे है और पांचवें नंबर पर यूनाइटेड किंगडम है। दोस्तों मेरे पास इक्कीस January 2023 के डेली Current Affairs क्विज के यहाँ पर विनर्स के नेम हैं Raghubir, Dheeraj, Sheenu Kapoor, Kulvendra, Shubhanand Kumar. Congratulation dear students, आपने टॉप किया है। ये जो हमारा टेस्ट है डेली होता है हमारे सीजीटी एप्लीकेशन पर, हमारे Crazy GkTrick एप्लीकेशन पर ये टेस्ट होता है। यहीं पर आपको पीडीएफ भी मिलेगी, ये फ्री में पीडीएफ है, डेली बोलता हूँ। एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पर हर एक दिन की PDF regularly free, quiz free और वीडियो फ्री आपको डेली Current Affairs का, मैं कह रहा हूँ डेली Current Affairs का आपको यहाँ पर मिलेगा। हाल ही में ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2023 में विश्व स्तर पर मुकेश अंबानी को कौन सा स्थान मिला है? तो ब्रांड गार्जियनशिप में मुकेश अंबानी दुनिया के दूसरे स्थान हासिल करने वाले हैं। दोस्तों पहला स्थान किसका है? तो एनवीडिया के सीईओ हैं, इनका नाम है जेनसेन हुआंग। जेनसेन हुआंग को पहला स्थान मिला है। हाल ही में पचहत्तरवां भारतीय सेना दिवस मनाया गया, तो कब मनाया गया पचहत्तरवां भारतीय सेना दिवस? तो पंद्रह जनवरी को मनाया जाएगा, मनाया गया।
हाल ही में पचहत्तरवां भारतीय सेना दिवस। दोस्तों भारतीय सेना दिवस जो है किसके सम्मान में मनाया जाता है? तो फील्ड मार्शल के एम करियप्पा जी के सम्मान पर मनाया जाता है। एक इंपॉर्टेंट Current Affairs, ऐसा पहली बार हो रहा है कि सेना दिवस जो है इसका जो परेड का आयोजन है बेंगलुरु में हो रहा है। आमतौर पर दिल्ली में होता है, लेकिन पहली बार बेंगलुरु में इस परेड का आयोजन किया गया। हाल ही में 28वां क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड की घोषणा हुई है 2023 में। इस भारतीय फिल्म को बेस्ट फॉरेन लैंग्वेज फिल्म और बेस्ट सॉन्ग के लिए अवार्ड मिला है? तो दोस्तों ये फिल्म है ट्रिपल आर, राइज रिवॉल्ट और एक और आर है। तो दोस्तों ट्रिपल आर जो मूवी है इसको ये अवार्ड मिला है। एस एस राजामौली इसके डायरेक्टर है, ठीक है। तो राइज राइज रोर रिवॉल्ट, ये ट्रिपल आर का यहाँ पे फुल फॉर्म है। दोस्तों इसका एक गाना है नाटू नाटू। नाटू नाटू को हाल ही में गोल्डन ग्लोब अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। मुकर्रम जा बहादुर का हाल ही में निधन हो गया। वे कहाँ के आखिरी निजाम थे? तो प्यारे साथियों मुकर्रम जा बहादुर ये हैदराबाद के निजाम थे और इनका हाल ही में निधन हो गया है, आखिरी निजाम थे। दोस्तों आठवें निजाम थे प्रिंस मुकर्रम जा बहादुर। तुर्की की कैपिटल इस्तानबुल में इनका निधन हुआ है, ठीक है। भारत का सबसे पहला संविधान साक्षर जिला कौन सा बन गया है? तो भारत का सबसे पहला कॉन्स्टिट्यूशनल लिटरेट डिस्ट्रिक्ट बना है कोल्लम। कोल्लम कहां पर है? तो कोल्लम केरल राज्य में है। कहां पर है? केरल राज्य में है। दोस्तों कोल्लम जिले में एक अभियान चलाया गया, संवैधानिक साक्षरता अभियान चलाया गया, सात महीने तक चलाया गया। सभी लोगों को संविधान की शिक्षा दी गई। इसलिए केरल का जो कोल्लम जिला है ये संविधान साक्षरता अभियान में अव्वल आया है और इसलिए इसे घोषित किया गया। पूरी तरीके से ई गवर्नेंस मोड में शिफ्ट होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन बना है? तो ये है जम्मू और कश्मीर। जम्मू और कश्मीर बना है पूरी तरीके से डिजिटल मोड में आने वाला। इससे क्या होगा? जम्मू कश्मीर में पारदर्शिता बढ़ेगी, जवाबदेही बढ़ेगी, तो शासन की जो गवर्नेंस है अच्छा इंप्रूवमेंट होगा। अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेला फिटूर 2023 कहां पर शुरू हुआ है? अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेला जो फितूर है स्पेन की कैपिटल मैड्रिड में हाल ही में शुरू हुआ है। जो फिटूर है 18 से लेके 22 January 2023 तक आयोजित किया जाएगा। बैंकॉक ओपन टेनिस टूर्नामेंट हाल ही में कहां पर आयोजित हुआ है, जिसको यूकी भावरी और साकेत माइनेनी की जोड़ी ने जीता है? तो बैंकॉक ओपन जो है थाईलैंड में आयोजित हुआ है और हाल ही में यूकी भावरी और साकेत माइनेनी की जोड़ी ने इसे अपने नाम कर लिया है। ये जो जोड़ी है आप देख पा रहे हैं।
वनडे क्रिकेट इतिहास पे सबसे बड़ी जीत का विश्व रिकॉर्ड किस टीम ने बनाया है? तो वनडे क्रिकेट के इतिहास में भारत ने बहुत बड़ी जीत दर्ज की है। श्रीलंका के खिलाफ इन्होंने सबसे बड़ी जीत का विश्व रिकॉर्ड बनाया है। दोस्तों 317 रनों से श्रीलंका को हराया है तिरुवनंतपुरम में 2023 में। न्यूजीलैंड के पास ये खिताब था जिसने 290 रनों से आयरलैंड को हराया था 2008 में। हाल ही में कौन उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बनाए गए हैं? तो डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर बनाए गए, इनका क्या नाम है? तो ये है पंकज कुमार सिंह। कौन है? पंकज कुमार सिंह। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये है पंकज कुमार सिंह। पंकज कुमार सिंह पहले बीएसएफ के महानिदेशक थे, अभी रिटायर हो चुके हैं। एक प्रश्न आपसे और भी पूछा जा सकता है कि वर्तमान में नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन है? तो इनका नाम है अजीत डोभाल। क्या नाम है इनका? अजीत डोभाल। हाल ही में किस देश की प्रधानमंत्री जसिंडा आर्डन ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो ये न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री थी, इन्होंने इस्तीफा दिया है। इन्होंने व्यक्तिगत कारण बताया है, ये फैमिली को टाइम देना चाहती हैं, जबकि सर्वश्रेष्ठ पीएम न्यूजीलैंड के पीएम में से एक पीएम मानी जाती है जसिंडा आर्डन। इन्होंने हाल ही में इस्तीफा दिया है और इन्होंने कहा कि निजी कारणों की वजह से इस्तीफा दे रही हैं और इस साल के चुनाव में ये पार्टिसिपेट नहीं करेंगी। ई वाई रिपोर्ट के अनुसार किस वर्ष तक 26 डॉलर ट्रिलियन अर्थव्यवस्था बन जाएगा हमारा भारत? तो दोस्तों भारत हमारा 2047 तक 26 डॉलर ट्रिलियन अर्थव्यवस्था बन जाए। इसके अलावा ई वाई रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि 2030 तक भारत विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा, जापान और जर्मनी को भी पीछे छोड़ देगा। ये अर्नस्ट एंड यंग की रिपोर्ट में बताया गया है। हाल ही में सोल ऑफ स्टील चैलेंज इसे किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो सोल ऑफ स्टील चैलेंज को हाल ही में उत्तराखंड राज्य में लॉन्च किया गया। कहां पर? उत्तराखंड राज्य में इसे लॉन्च किया गया है। इसका उद्देश्य है जो ऊंचाई है, हाइट है, वहां पर सहन शक्ति का परीक्षण करना। इसे जो मानव है, जिससे ह्यूमन है, उसकी क्षमताओं का विकास होगा और विश्व स्तर पर उत्तराखंड में साहसिक पर्यटन को भी बढ़ावा दिया जाएगा। जलीकट्टू किस राज्य में हाल ही में शुरू हुआ है? बहुत अच्छा प्रश्न है। तो जलीकट्टू हाल ही में तमिलनाडु राज्य में प्रारंभ हुआ। कहां पर? तमिलनाडु राज्य में प्रारंभ हुआ। इस जलीकट्टू में जो लोग होते हैं साथियों, पहले इस पे बैन लगाया गया, फिर बाद में वापस से इसमें पिटीशन दायर की गई और बाद में वापस से इसे चालू किया गया। इसमें बहुत सारे लोगों की मौत हो जाती है। अभी हाल ही में 3 से 4 लोगों की मौत हो गई जलीकट्टू में। जलीकट्टू में होता क्या है कि यहाँ पर देखिए जो कुंबड़ दिख रहा है सांड का, तो इसको पकड़ करके कंट्रोल में किया जाता है सांड को।
तो ये जलीकट्टू है, ठीक है। इसमें सांड को छोड़ दिया जाता है और जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं सांड के कुबड़ को पकड़ते हैं और इसकी सवारी करते इसको नियंत्रण में लाने का प्रयास करते हैं। गुएन जुआन फुक किस देश के राष्ट्रपति थे जिन्होंने अपने पद से हाल ही में इस्तीफा दे दिया है? तो गुएन जुआन फुक वियतनाम के क्या थे? प्रेसिडेंट थे। इन्होंने हाल ही में इस्तीफा दिया। इसके पीछे कारण था कि इनके खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं। तो वियतनाम में चल रहा है भ्रष्टाचार रोधी अभियान, उसी के बीच में इन्होंने रिजाइन किया है। सबसे कम उम्र में वनडे में दोहरा शतक लगाने वाले क्रिकेटर कौन बने हैं? तो ये कारनामा किया शुभमन गिल ने। शुभमन गिल सबसे कम उम्र में दोहरा शतक लगाने वाले पहले क्रिकेटर बन गए। इनकी उम्र है 23 साल 132 दिन। अभी हाल ही में ईशान किशन ने रिकॉर्ड बनाया था। रिकॉर्ड बनते हैं रिकॉर्ड तोड़ने के लिए, तो आप सभी किसका वेट कर रहे हैं? आपको भी रिकॉर्ड तोड़ना है सिलेक्शन लेकर। 24 साल 145 दिन में ईशान किशन ने ये रिकॉर्ड बनाया था। हालांकि ईशान किशन के पास सबसे तेज दोहरा शतक लगाने का रिकॉर्ड है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि महत्वपूर्ण जानकारी हमारे, देखिए Crazy GkTrick के अलावा एक और एप्लीकेशन है जो रूट एप्लीकेशन है। तो 23 जनवरी से हम एक फाउंडेशन बैच स्टार्ट करने वाले हैं, इसका नाम है आरंभ बैच। बिल्कुल बेसिक से क्लास स्टार्ट कर रहे हैं और यहाँ पे आपको live plus recorded class, bilingual class notes, topic wise test series मिलने वाला है और आप जो है इस नंबर का इस्तेमाल करके और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मैंने कोर्स की डाल भी दी है, आप उसे क्लिक करोगे तो डायरेक्ट ही आप कोर्स पे लॉन्च हो जाओगे, जहां पर आपको इस कोर्स की डिटेल्स मिल जाएगी। आप चूंकि हमारी क्लास देख रहे हैं इसलिए आप कोड यूज कर सकते हैं RGCGT, ठीक है। तो यहां पर आपको कुछ डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में नारंगी रंग का चमगादड़ देखा गया, किस राज्य में स्थित है? तो प्यारे साथियों, जो कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान है ये छत्तीसगढ़ राज्य में है। यहाँ पर नारंगी रंग का चमगादड़ देखा गया है। दोस्तों इसे पेंटेड बैट भी बोलते हैं और ये बस्तर में मिला है। बस्तर में है कांगेरी घाटी राष्ट्रीय उद्यान। राष्ट्रीय खादी उत्सव 2023 का आयोजन हाल ही में किस राज्य में किया जा रहा है? तो प्यारे साथियों, मध्य प्रदेश राज्य में राष्ट्रीय खादी उत्सव 2023 का आयोजन किया जा रहा है। ये 13 से लेके 23 जनवरी तक चलेगा।
क्लियर है? इसका मकसद है खादी को लोकप्रिय बनाना, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाना। भोगाली बिहू महोत्सव किस राज्य में हाल ही में मनाया गया है? तो भोगाली बिहू इसे असम राज्य में हाल ही में मनाया गया है। भोगाली बिहू को एक और नाम से जाना जाता है, इसे माघ बिहू भी कहा जाता है। भोगाली बिहू किसानों का त्योहार कहलाता है। जनवरी के मध्य में, जनवरी के मिडिल में, माघ महीने में ये किसानों का त्योहार मनाया जाता है। हाल ही में किसने स्टार्टअप्स में मेंटरशिप के लिए मार्ग पोर्टल को लॉन्च किया है? तो मार्ग पोर्टल को हाल ही में पीयूष गोयल जी ने लॉन्च किया है। किसने लॉन्च किया है? पीयूष गोयल जी ने। पीयूष गोयल हमारे वर्तमान में भारत के कॉमर्स एंड ट्रेड मिनिस्टर हैं। दोस्तों, मार्ग की मदद से नए नए स्टार्टअप्स को मेंटरशिप दी जाएगी, उन्हें सपोर्ट दिया जाएगा, उनको मेंटरशिप दी जाएगी, उनको एडवाइजरी दी जाएगी, उनको असिस्टेंस दिया जाएगा, उनको रेजिलियंस दिया जाएगा, उनको ग्रोथ दिया जाएगा। राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल, जिसे हम एनडीआरएफ बोलते हैं, इसका स्थापना दिवस कब मनाया गया? 2023 में। तो एनडीआरएफ का स्थापना दिवस 19 जनवरी को मनाया गया, 19 जनवरी को मनाया गया है। दोस्तों 19 जनवरी 2006 को इसकी स्थापना हुई थी। 2005 के एनडीएमए एक्ट के तहत इसकी स्थापना हुई है। भारत में किसी भी प्रकार की कोई भी आपदा आती है तो ये जो रेस्पॉन्स फोर्स है हमेशा तैयार रहती है अपनी जान को खेलते हुए हमारी जान बचाने के। हाशिम अमला ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से हाल ही में रिटायरमेंट ले लिया है। ये किस देश के लिए क्रिकेट खेलते थे? तो हाशिम अमला साउथ अफ्रीका के लिए प्यारे साथियों क्रिकेट खेलते थे। अभी इन्होंने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। पीएम मोदी जी ने 8वीं वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई। ये सिकंदराबाद से चलेगी और किस शहर के बीच चलेगी? तो सिकंदराबाद से ये विशाखापत्तनम शहर के बीच में 8वीं वंदे भारत एक्सप्रेस चलेगी। वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन जो है, मैं आपको बता दूं, 15 फरवरी 2019 को पीएम मोदी जी ने इसको स्टार्ट किया था, पहली वंदे भारत एक्सप्रेस। हाल ही में किस देश ने इबोला रोग के प्रकोप की समाप्ति की घोषणा कर दी है? तो इबोला रोग के प्रकोप को हाल ही में बोला है युगांडा ने कि अभी समाप्त हो गया हमारी कंट्री में। दोस्तों इबोला इबोला वायरस की वजह से होता है। इसका नाम इबोला नदी पे रखा गया है। जो इबोला होता है बहुत खतरनाक होता है, आपके शरीर में कहीं से भी ब्लड निकलने लगेगा, ब्लड रुकता नहीं है। Fever, headache, muscle pain, vomiting इसके कुछ सिम्टम्स हैं।
इबोला वायरस पहली बार 1976 में कांगो में इबोला नदी के पास खोजा गया था और ये जानवरों से इंसानों में फैलता है। पर्यावरण मंत्रालय ने वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की किस अनुसूची के तहत नील कुरिंजी स्ट्रोबिलेंथस कुंथियाना को सूचीबद्ध किया? तो ये है शेड्यूल नंबर थ्री, ये है सूची नंबर थ्री, अनुसूची नंबर थ्री। पर्यावरण मंत्रालय ने कहा है जो इस पौधे को उखाड़ेगा या उसे डैमेज करने की कोशिश करेगा उसे तीन साल की कैद होगी, साथ में पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना भरना पड़ेगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, ये जो पौधा है पश्चिमी घाट के सोलह जंगलों में पाया जाता है। बारह साल में केवल एक बार खिलता है और इसका फूल केवल तीस दिन ही रहता है, इससे ज्यादा नहीं टिकता है। किसने L H S four seventy five B four seventy five B नाम का एक एक्सोप्लैनेट की खोज की है? तो ये है नासा। नासा ने हाल ही में L H S four seventy five B नाम का एक एक्सोप्लैनेट खोजा है जो पृथ्वी के तरह है। ये लगभग पृथ्वी के समान है, इसका डायमीटर पृथ्वी के बराबर है। अरुणा मिलर यूएसए के किस राज्य की लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में शपथ लेने वाली पहली भारतीय अमेरिकी बन गई हैं? तो दोस्तों ये मैरीलैंड की क्या बनी है? लेफ्टिनेंट गवर्नर बनी है, ठीक है, मैरीलैंड राज्य की। दुनिया की पहली पूरी तरीके से डिजिटल पार्टी कौन बनी है? तो दोस्तों ये है पार्टी बीजेपी, जो पूरी तरीके से डिजिटल रूप से तैयार की गई है। इसमें एक सरल एप्लीकेशन है, उसके माध्यम से जो राष्ट्र का अध्यक्ष है उससे लेकर के जो बॉटम तक कार्यकर्ता है उसकी पूरी जानकारी यहाँ पर होती है। इसके माध्यम से पूरे कार्यकर्ता मिलकर कार्य करते हैं। 6 अप्रैल 1980 को भारतीय जनता पार्टी की स्थापना हुई थी। अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी ने इसकी स्थापना की। हाल ही में किसने स्काई हॉक नाम का पहला 5G सक्षम ड्रोन को डेवलप किया है? इसका नाम है आईजी ड्रोन। क्या नाम है इसका? आईजी ड्रोन नाम है इसका। इसका इस्तेमाल डिफेंस और चिकित्सा में किया जाएगा। ये 10 किलो के पेलोड को उड़ सकता है, लेकर के 5 घंटे तक उड़ान भर सकता है। जननी रामचंद्रन किस देश की सिटी काउंसिल की पहली अश्वेत महिला मेंबर बनी है? तो जननी रामचंद्रन अमेरिका की हाल ही में सिटी काउंसिल की पहली अश्वेत महिला बनी है। किसने अपनी आत्मकथा ओरन वेशंथिनेतने कथा के लिए पहला फेडरल बैंक लिटरेरी अवार्ड को जीता है? तो यह है के वेणु। क्या नाम है इनका? के वेणु नाम है।
नीलमणि फूकन का हाल ही में निधन हो गया, ये किस भाषा के कवि थे? तो नीलमणि फूकन जो थे असमिया भाषा के कवि थे, हाल ही में इनका निधन हो गया है। ये है नीलमणि फूकन। दोस्तों 19 जनवरी को उनका निधन हुआ है। 2021 में इन्हें सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया, जो कि ज्ञानपीठ पुरस्कार है। छप्पनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। किस राज्य में सहर्ष विशेष शिक्षा कार्यक्रम की शुरुआत की गई है? तो सहर्ष विशेष शिक्षा कार्यक्रम की शुरुआत त्रिपुरा राज्य में की गई। कहां पर? त्रिपुरा राज्य में इसे स्टार्ट किया गया है। सहर्ष अभियान के तहत बच्चों को सोशल और इमोशनल एजुकेशन दिया जाएगा। किस राज्य में ऑनलाइन गेमिंग के लिए भारत का पहला उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है? तो दोस्तों ये है मेघालय राज्य। किसकी वार्षिक असमानता रिपोर्ट के अनुसार भारत में सबसे अमीर एक प्रतिशत लोग के पास अब देश की कुल संपत्ति का 40 प्रतिशत से अधिक हिस्सा है? तो ये है ऑक्सफैम इंटरनेशनल ने हाल ही में इस रिपोर्ट को अपने बताया है। पीएम मोदी जी ने किस राज्य में सांसद खेल महाकुंभ 2022-23 के दूसरे चरण का उद्घाटन किया है? उत्तर प्रदेश राज्य में पीएम मोदी जी ने सांसद खेल महाकुंभ 2022-23 का इनॉग्रेशन किया है। ये बस्ती जिले से स्टार्ट किया है। दोस्तों इसका मकसद है खेलों के प्रति लोगों का रुझान बढ़ाना। भारत के, भारत ने किस देश के साथ पांचवी विदेश नीति और सुरक्षा वार्ता हाल ही में आयोजित की? तो भारत ने साउथ कोरिया के साथ पांचवी विदेश नीति और सुरक्षा वार्ता आयोजित की है। अप्रैल 2023 में पहला वैश्विक पर्यटन निवेशक शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। तो कहां पर? न्यू दिल्ली में इसका आयोजन किया जाएगा। इसका उद्देश्य है कि भारत में जो पर्यटन व्यवसाय है उसको और आगे तक लेके जाना, अवसरों को बढ़ाना। किसी विदेशी प्रोजेक्ट पर तैनात होने वाली सीमा सड़क संगठन की पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? तो इनका नाम है सुरभि जखमोला। क्या नाम है इनका? सुरभि जखमोला। कैप्टन सुरभि जखमोला सीमा सड़क संगठन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बनी है। किसे गोल्डन पीकॉक अवार्ड 2022 से हाल ही में सम्मानित किया गया है? तो 2022 के पीकॉक अवार्ड से जिंदल स्टील एंड पावर को सम्मानित किया गया है। दोस्तों जिंदल स्टील ने, ये नाम से स्पष्ट है, स्टील मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, उसके साथ साथ लोगों की लाइफ की क्वालिटी में सुधार लाने का भी प्रयास किया है।
आर्थिक सहयोग और विकास संगठन OECD का नया मुख्य अर्थशास्त्री किसे नियुक्त किया गया है? तो ये है क्लेयर लोम्बाडेरली। क्या नाम है इनका? क्लेयर लोम्बाडेरली। प्रेजेंट में यूके ट्रेजरी के मुख्य आर्थिक सलाहकार। किस देश की जनसंख्या 60 साल में पहली बार कम हो गई है? तो पहली बार ऐसा हुआ है कि 60 साल में चाइना की जो जनसंख्या है वो कम हुई है। इसके पीछे दो वजह बताए गए हैं। मृत्यु दर जो है दोस्तों बहुत तेजी से बढ़ी है और जन्म दर घटी है। इस वजह से चाइना की पॉपुलेशन कम हुई है। 60 सालों में पहली बार ऐसा देखने को मिला है। बदरा अलियुजोफ का निधन हो गया, वो एक किस देश के उपराष्ट्रपति थे? तो बदरा अलियुजोफ जो थे ये गाम्बिया के उपराष्ट्रपति थे। हाल ही में इनका निधन हो गया है। दोस्तों हाल ही में शरद यादव का निधन हुआ जो कि भारत के पूर्व केंद्रीय मंत्री थे। हाल ही में पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल केशरीनाथ त्रिपाठी का निधन हुआ। हाल ही में जियान लूका वियाली का निधन हुआ जो कि इटली के फुटबॉलर थे। दुनिया के सबसे उम्र दराज महिला ल्यूसिल रेंडन का निधन हो गया। इनका संबंध किस देश से था? तो ये फ्रांस देश की थी। हाल ही में इनका निधन हो गया है। दोस्तों इनकी उम्र केवल 118 साल थी, केवल नहीं कह सकते अधिकतम है, अठा-, 118 साल में इनका निधन हुआ है। और इनका जन्म 1904 में दक्षिण फ्रांस में हुआ था। आज का आखिरी प्रश्न है, Irfan Khan a life in movies इस पुस्तक को किसके द्वारा लिखा गया है? इस पुस्तक को लिखा शुभ्रा गुप्ता के द्वारा। दोस्तों इस पुस्तक में शुभ्रा गुप्ता ने अभिनेता इरफान खान के जीवन के जो अचीवमेंट्स हैं उसके बारे में बताया है और पुस्तक का विमोचन 2023 मार्च में किया जाएगा। प्यारे साथियों, आपने Weekly Current Affairs तो पढ़ा, 50 प्रश्न में कितने नंबर आए ये भी बताइएगा, लेकिन इसमें एक सरप्राइज टेस्ट भी होता है, डेली टेस्ट होता है, 10 प्रश्नों का टेस्ट आपको और भी देना है। हरनाज संधू को किस वर्ष मिस यूनिवर्स चुना गया? 2021 में। लोंगेवाला युद्ध की 51 वर्षगांठ के अवसर पर किस राज्य में पराक्रम दिवस मनाया गया? तो कहां पर मनाया गया? राजस्थान राज्य में। एससीओ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? एससीओ की स्थापना 2001 में हुई थी। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1945 में की गई थी। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत का वर्तमान स्थान क्या है? आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, 85 है। ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2023 में विश्व स्तर पर मुकेश अंबानी का कौन सा स्थान है? तो मुकेश अंबानी इसमें दूसरे स्थान पर। सुष्मिता सेन किस वर्ष मिस यूनिवर्स चुनी गई थी? 1994 में मिस यूनिवर्स बनी थी। कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो कांगेर जो है कहां पर है? छत्तीसगढ़ राज्य में।
संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है? तो स्थायी सदस्यों की संख्या यहाँ पे पांच है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान है? ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत का 107 प्लेस है। आज का प्रश्न है, मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब किसने जीता है? आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे देना है। आपको कैसा लगा Current Affairs जरूर बताइएगा अपने कमेंट बॉक्स पर। जो भी आप सुधार चाहते हैं, कोई भी प्रकार की आपको कठिनाई आती है, आप देखिए मैं आपका शिक्षक हूँ, आप मुझे अपना भाई भी समझ सकते हैं और आप ज़रूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स पर, बताइएगा किसी भी तरह की कोई भी कठिनाई हो Current Affairs को लेकर के, किस एग्ज़ाम के लिए Current Affairs पढ़ना चाहते हैं, कैसा Current Affairs पढ़ना चाहते हैं, कोई भी दिक्कत हो आप कमेंट बॉक्स पे लिखो, ठीक है। मैं कमेंट बॉक्स पे पढ़ूंगा और उसका जल्द से जल्द निवारण निराकरण करने का प्रयास करूंगा, ठीक है दोस्तों। आप हमें फॉलो कर लेना टेलीग्राम पर, वहाँ पीडीएफ मिलेगी, इंस्टाग्राम में फॉलो कर लेना, फेसबुक में, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है। कमेंट बॉक्स पे लिखना, बताना और क्या चीज़ चाहिए, किस कौन सा करंट मिसिंग है, किस राज्य का करंट चाहिए, सब कुछ हम आपको देंगे। शेयर कर देना पसंद आया हो तो। तो दोस्तों इजाज़त दीजिए, कल सुबह छः बजे फिर आऊँगा डेली Current Affairs के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।